प्रीति और रानी दो पक्की सहेलियां थीं। एक वक्त कॉलेज से आते आते प्रीति ने देखा एक बस तेज सिरहाने की तरफ आ रही है। प्रीति ने झट से अपनी जान की परवाह किए बिना रानी की जान बचाई और अपनी जान गंवा दी। रानी जोर से चिल्लाई और मदद के लिए पुकारने लगी। तभी वहां आसपास के लोगों ने प्रीति को हॉस्पिटल ले जाने में रानी की मदद की। रानी डॉक्टर के सामने रो रो कर बोली, डॉक्टर प्लीज मेरी दोस्त को बचा लीजिए। डॉक्टर ने प्रीति की नब्ज देखी और कहा, एम सॉरी, यह अब इस दुनिया में नहीं रही। रानी का रो रो कर बुरा हाल हो गया था। उसी रात रानी रोकर सो गई। तभी उसके सपने में मुलाकात हुई। प्रीति, तुम जिंदा हो? नहीं, मैं सिर्फ तुमको दिखूंगी। और प्रीति को अपने सामने देखकर बहुत खुश हो जाती है। समय बीतता गया और रानी की शादी होगी कि रानी और प्रीति खरीदारी करने बाजार जाती और ज़रूरत का सामान लेकर घर लौट आते। प्रीति रानी के काम में उसका हाथ बटाती और रानी सब्जी बनाती तो प्रीति सब्जी काट कर दे देती। साब ऑफिस से आते ही होंगे प्रीति, तुम खाना खा लो और चली जाओ। मेरी माँ बहुत गुस्से वाली औरत है, तुम जानती हो ना हमारी शादी उनकी मर्जी के खिलाफ हुई थी। ठीक है राज, मैं संभाल लूंगी, तुम फिक्र मत करो, मैं अपनी सास का भी ख्याल रखूंगी। मैं वह किस्मत वाला हूं कि मुझे तुम मिली। अगले दिन सुबह ऑफिस जाते समय रानी से कहा, सुनो रानी, आज शाम तक माँ आ जाएगी, मैं ऑफिस से जल्दी आ जाऊंगा, ख्याल रखना। राजा ऑफिस चला गया है कि रानी ने नाश्ता तैयार किया और प्रीति का इंतजार करने लगी। कुछ समय बाद प्रीति रानी के पास आई और पूछा, क्या सोच रही हो? रानी चुपचाप बैठी थी। आज मेरी सास आ रही है और हमारी शादी उनकी मर्जी के खिलाफ हुई थी, पता नहीं कैसे करें, वह मुझे बहुत डर लग रहा है। और मुझे एक और बात तुमको बताना है। रानी सोच में पड़ जाती। तब मुझे बताओ ना। तुमको पता है ना मेरी सास आ रही है, मुझे तुमसे दस दिन दूर रहना होगा। अब तुम यहाँ भी नहीं आ सकती, मेरे पास हमेशा मेरे साथ रहेगी, इसलिए मैं तुमसे बात नहीं कर पाऊंगी, मैं खाना भी नहीं दे पाऊंगी। अगले दस दिन तक रानी बहुत उदास हो गई और प्रीति को भी दुख हुआ। रानी अपना ध्यान रखना, मैं अब तुमसे दस दिन बाद मिलूंगी। अगर तुमको मेरी ज़रूरत पड़े तो मुझे ज़रूर बुला लेना। प्रीति, दस दिन तुम्हारे बगैर रहना बड़ा मुश्किल होगा। रानी उदास हो गई। तभी किसी ने दरवाज़ा भी खटखटाया। शायद मेरी सास आ गई है, तुम जाओ जल्दी दरवाजे पर। सच में रानी के सास खड़ी थी। वह बोली, आइए एमी जी, आइए अंदर आइए, बैठिए। आपको आने में कोई तकलीफ तो नहीं हुई? तुम्हारे जैसी बहू मिली, मेरी यही बदकिस्मती है। यह सुनकर प्रीति को अच्छा नहीं लगा। उसे सास पर बहुत गुस्सा आया। इसका दिमाग खराब लगता है, इसे सबक सिखाना पड़ेगा। माँ जी आप नहा लीजिए, मैं आपके लिए खाना लगाती हूँ। रानी अंदर चली गई। उसके अंदर जाते ही प्रीति, तुम गई नहीं तो मैं अगर मेरी ज़रूरत हो मुझे बस एक बार पुकार लेना। ठीक है, सब खाने के लिए। महराज माँ से पूछता है, माँ, तुम कैसी हो? तो मैं आने में कोई तकलीफ तो नहीं हुई? मैं ठीक हूँ बेटा, तुम कैसे हो? मैं ठीक हूँ माँ, रानी मेरा बहुत ख्याल रखती है। मुझे तो नहीं लगता। ये तुम क्या कह रही हो? माँ, रानी मेरा बहुत ख्याल रखती है। रानी, तुम माँ की बात का बुरा मत मानो, उससे सबक सिखाना ही पड़ेगा। रानी, तुम तुम अपनी सास के लिए लड्डू बनाओ, तेरी बीवी मुझे मारने की कोशिश कर रही। देखो, माँ के लिए अलग लड्डू बना ली थी, शुगर के मरीजों के लिए अच्छी होती है। और रानी माँ का कितना ख्याल रखती हो सास। रात के खाने के बाद चेहरा धोकर अपने कमरे में जाती है। रास्ते में प्रीति अपना पैर रखकर उसे गिरा देती है। मेरी टांग टूट गई। राज और रानी भागकर माँ को उठाते हैं, अपने कमरे में ले जाते हैं। रानी अपनी सास की बहुत इज्जत करती है। उस वक्त सास को एहसास होता है कि वह उसकी बहू को गलत समझ रही थी। रानी, बेटा मुझे माफ़ कर दो, मैंने तो गलत समझा। अरे माँ जी, आप मेरी माँ जैसी हो, मुझसे माफ़ी मत मांगो। देखो रानी, तुम्हारे सास की अकल ठिकाने आ गई। हाँ प्रीति, तुम्हारा शुक्रिया, तुम्हारी दोस्त हूँ, तुम्हारी मदद करना मेरा फ़र्ज़ है। सब हंसी खुशी रहने लगे थे।